नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने चैनल Haryana Kaushal में। जी हाँ साथियों, आप सदल कुछ और ताज़ा इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। Haryana Kaushal रोजगार निगम के द्वारा जो है कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करने का काम कराया जावा है सबसे पहले। उसके बाद में जो है साथियों को Offer letter देने का काम कराया जावा है। और ऐसा ही मामला साथियों पीछे आया था कि शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट कर दिए गए थे दो हज़ार उनहत्तर के लगभग साथियों, जो TGT PGT के बचे हुए हैं जिनके शॉर्ट लिस्ट मैसेज आए थे। तो वो साथी जो है वेट कर रहे थे कि हमारी ज्वाइनिंग कब होगी और हमें जो है Offer letter कब दिए जाएंगे। तो इन साथियों की जो भर्ती है उसके अंदर जो है नया मोड़ आ चुका है, उसके बारे में जानकारी देवांगे। अब इस प्रकार से जो है आप साथियों को जॉब देने का काम कराया जाएगा। और एक्सपीरियंस कैंडिडेट को लेके भी एक ताज़ा जानकारी लेके आए यहाँ। TGT PGT सारी इन्फॉर्मेशन आप साथियों को दिखा देते हैं कि क्या मामला है। तो सबसे पहले तो देख लीजिए साथियों, जैसे हम Haryana Kaushal रोजगार निगम की साइट के ऊपर आवा हाँ और हमने जो है आप साथियों को ऑलरेडी पहले भी हर वीडियो के अंदर हम बतावा, बार बार आप साथियों को बतावा हाँ कि जिस भी साथी ने यहाँ पे जो जॉब एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी ना, जो भी नई भर्ती निकाली गई थी, तो जिस भी साथी ने यहाँ पे अपना अप्लाई कर रखा था ना, तो वो साथी इस कैंडिडेट लॉगिन का बटन के ऊपर क्लिक ना करे, यो बटन उनका नहीं है। जितने भी साथी नए आए हैं, पता नहीं वो नए हैं या पुराने हैं या उनको भाई वीडियो का पता नहीं चलता, तो आप साथियों को हम ऑलरेडी हर, हर वीडियो के अंदर यह इन्फॉर्मेशन देते आए हैं कि आप साथियों का यो लिंक नहीं है जिसने यहाँ पे फार्म भरा था। कोई भी साथी इसके ऊपर क्लिक ना करे, क्योंकि आपका लिंक जो है ऑलरेडी हटा चुके हैं Haryana Kaushal रोजगार निगम वाले, जिस भी साथी ने जो है नई भर्ती के अंदर फार्म भरा था, चाहे को TGT वाला हो, चाहे को PGT वाला हो या फिर अदर जितनी भी Vacancy थी। जिस साथी ने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर किसी भी जगह पे काम कर रखा था उसका फार्म यहाँ पे भरा जावा है, ठीक है। चाहे उसने अभी भी काम करे हो, उसके पास में एक्सप्रेस हो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का haryana के अंदर, तो वो साथी जो है यहाँ पे फार्म अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवावा है। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद में आप साथियों का जो डिपार्टमेंट जहाँ पे आपने काम कर रखा है उस डिपार्टमेंट के डीडीओ लॉगिन आईडी वगैरह फुल डिटेल आओगी जहाँ पे आपने काम कर रखा है। फिर वह जो रिक्वेस्ट आपकी जो फोर्थ स्टेप के अंदर डालोगे वही आपके डीडीओ के पास में रिक्वेस्ट जाओगी, आपने काम करेड़ा है। फिर वो डीडीओ अपने पोर्टल आईडी से जो है आपका फार्म जो है verify करेगा कि इस बंदे ने जो है हमारे यहाँ पे डिपार्टमेंट के अंदर काम करेड़ा है, इसका Experience वैलिड है। उसके बाद में आपका फार्म verify होने के बाद में सीधा Haryana Kaushal निगम में चला जाओगा। उसके बाद में जो भी आपने जॉब रोल उसके अंदर लगाया है, अब मान लो डाटा एंट्री ऑपरेटर का आपने जॉब रोल लगा दिया। अब डाटा एंट्री ऑपरेटर की अगर किसी भी डिपार्टमेंट से मैन पावर की डिमांड ज़्यादा है, अब हमने तो पचास आदमी चाहिए, पचास आदमियों को Haryana Kaushal रोजगार निगम जिन साथियों का Experience वेरीफाइड है और डिटेल ओके है, E S I C E P F, तो उन साथियों को जिसका ज़्यादा Experience वेरीफाइड है उनको सबसे पहले ऊपर ऊपर वाले साठ से सत्तर कैंडिडेट को जो उठाने का काम करेगा। उसमें से कुछ साथियों को जो है शॉर्ट लिस्ट मैसेज दे देगा। जैसे पचास की डिमांड थी तो मान लो कि साठ को शॉर्ट लिस्ट मैसेज दे देगा। उसमें से कुछ साथी एक्सेप्ट करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। उसमें से यानी कि टारगेट उनका पचास पोस्ट जो है उनको फिलअप करना है। उसके बाद में अगर पचास पोस्ट जैसे फिलअप हो जाती हैं, जो बचे हुए कैंडिडेट हैं उनको जैसे दोबारा से कोई भी Vacancy निकाली जावा है और डिमांड आवा है तो उनको Offer letter देने का काम कर दिया जावा है। जैसे वो लिस्ट क्लियर हो जाती है उसके बाद में फिर आगे से मैन पावर की डिमांड जावा है। उसके बाद में उनकी इकट्ठी डिमांड होने के बाद में अब जैसे पचास से प्लस हो गई तो उसी टाइम फिर उन दोबारा से शॉर्ट लिस्ट करने का काम करा जाएगा ऊपर ऊपर वाले कैंडिडेट को साथियों। तो इस प्रकार से यो प्रोसेस है। कई साथी ने कहो जी मेरा तो हो गया दो साल का Experience, दो साल यानी कि मैंने फार्म भरे हुए हो गए, भाई मेरा Experience वेरीफाइड है। अब उस साथी का वह Experience कितना वेरीफाइड है वो जॉब लेवल के हिसाब से काउंट करने का काम कराया जावा है। अगर उस जॉब रोल की Vacancy आवा है तो उसमें से जो ऊपर के कैंडिडेट है उनको उठाने का काम कराया जावा है, जैसे डिपार्टमेंट में मैन पावर जावा है। ये आपने मान लो कोई ऐसी Vacancy का फार्म भर रखा है जिसकी अभी तक Haryana Kaushal निगम ने जो है कोई भर्ती ना करी हो, तो आपने चाहे तीन साल हो गए हो फार्म भरे हुए, शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा। जैसे डिमांड आओगी उसके बाद में ही आप साथियों का चांस आओगा और फिर आप साथियों को शॉर्ट लिस्ट करने का काम कराया जाएगा जिसके ज़्यादा नंबर होंगे। ठीक है साथियों, तो अभी ये देख लीजिए साथियों, जो TGT PGT जो साथी वेट कर रहे हैं कि हमारे Offer letter कब आओगे, उन साथियों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन दोबारा से फिर आ गई भाई। TGT PGT भर्ती उलझी, नए सिरे से कराने की है तैयारी। यानी कि जो आप साथी जो भर्ती करी गई थी और जो आपके फार्म भरवाए गए थे जनवरी के अंदर, तो उन सभी साथियों को इंक्लूड करके उसके बाद में जो है आपका नए सिरे से यानी कि आप साथियों का शॉर्ट लिस्ट करने का काम कराया जाएगा साथियों। यानी कि आप साथियों की जो मेरिट लिस्ट है वो दोबारा से बनाने का काम कराया जाएगा, ऐसा इन बातों में लिखा गया है। इंतज़ार कर रहे दो हज़ार उनहत्तर युवाओं को लगा झटका, यानी कि जो साथी वेट कर रहे थे उनको झटका लग चुका भाई, क्योंकि नए सिरे से जो है शॉर्ट लिस्ट करने का काम कराया जाएगा और उनका जो Experience था उसको काउंट करना या फिर उनके नंबर काउंट करना, तो यानी कि अब ये देखना ये होगा कि दो हज़ार उनहत्तर जो कैंडिडेट जो शॉर्ट लिस्ट हुए थे उनमें से भी छटनी करने का काम कराया जाएगा। यानी कि जिन साथियों ने जो फार्म भरा जनवरी में जो रुके हुए थे, तो उसमें से भी उन साथियों को इंक्लूड कराया जा सकता है अगर उनके नंबर ज़्यादा हुए और उनकी जो इनकम वगैरह है वो कम हुई तो साथियों, ठीक है। तो अब ये कन्फर्म नहीं है, अब इन सभी को यानी कि शॉर्ट लिस्ट दोबारा से करने का काम कराया जाएगा, क्योंकि इनमें से भी जो है छटनी करने का आप साथियों का काम कराया जाएगा जो नए कैंडिडेट ज्वाइन यानी कि नए कैंडिडेट जो रजिस्टर्ड हुए हैं साथियों, ठीक है। तो ये देख लीजिए, इन्होंने साफ साफ यहाँ पे लिख दिया भाई कि Haryana Kaushal रोजगार निगम के तहत की जा रही TGT PGT की भर्ती उलझ गई भाई। इस भर्ती प्रक्रिया को यानी कि विड्रॉ कर, करके नए सिरे से भर्ती की जाएगी। जिन दो हज़ार उनहत्तर अभ्यर्थियों ने जो Offer letter भेजा जा चुका है उनको भी नियुक्ति नहीं दी जाएगी, ठीक है। और इसके आगे इन्होंने लिखा भाई इस, इनका नई भर्ती में मेरिट के आधार पर चयन होगा, यानी कि जो नई सूची बनाई जाएगी उसके हिसाब से आपको सेलेक्ट करने का काम किया जाएगा। निगम ने तेईस नवंबर दो हज़ार पीछे को दो हज़ार पिचहत्तर की नियुक्ति की गई थी और दो हज़ार उनहत्तर को दो दिसंबर को जॉब Offer letter भेजे थे, लेकिन अब उनको जो है स्कूलों को में भेजा गया तो वहाँ पद खाली नहीं मिला। जब जॉब Offer letter भेजे गए थे तो पद खाली थे, इसी बीच पदों को भरा दिखा दिया गया, ऐसे में नियुक्ति लटक गई, ठीक है साथियों। यानी कि पहले क्या दिखा रखा था भाई, पद खाली दिखा रखे थे स्कूलों में, और बाद में जैसे ट्रांसफ़र वगैरह जो ड्राइव इन्होंने चलाया उस टाइम वो फिलअप हो गए। तो अब ये देख लीजिए पांडुरंग जी ने क्या कहा है, भाई PGT TGT की जो भर्ती है वो नए सिरे से होगी। अब शिक्षा विभाग जो है दोबारा से खाली पदों का जो है ब्यौरा देगा। इसके बाद पहले से ही शॉर्ट लिस्ट किए गए दो हज़ार उनहत्तर पदों में से मेरिट के आधार पर नियुक्ति दी जाएगी, यानी कि उनमें से जो है मेरिट करने का काम कराया जाएगा। जिन साथियों जो भी मेरिट के अंदर सिलेक्शन हो जाएगा उन्हीं को जो है जो मिल जाओगी भाई। तो जल्द अभ्यर्थियों को सूचित करेंगे, यानी कि अब ये फिर जो से जो है आप साथियों ने ताज़ा खबर आ चुकी है, आपका प्रोसेस जारी है, जल्द ही आप साथियों को जो है शॉर्ट लिस्ट में से देखने को मिलेंगे। और जैसा कि पिछली बार जैसे मुख्यमंत्री साहब आए थे उसी प्रकार से मुख्यमंत्री साहब जो है <clears throat> दोबारा से आने वाले हैं, ठीक है। तो मैदान में तो दोबारा से फिर साथियों को जो शॉर्ट लिस्ट करने का काम कराया जाएगा, जल्द से जल्द आप साथियों को नौकरी देने का काम कराया जाएगा। यही कुछ ताज़ा इन्फॉर्मेशन आप साथियों के लेके आए थे। हो सकता है कि जितने साथी वेट कर रहे थे दो हज़ार उनहत्तर कैंडिडेट, उन साथियों को जो है सारी बातें क्लियर हो चुकी होंगी। अब वेट ये करना होगा कि कितने साथी जो है दोबारा से फिर शॉर्ट लिस्ट में आते हैं। आप साथी ने वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।